जितने भी advocates या फिर जितने भी लॉ स्टूडेंट्स अगर कोर्ट्स के अंदर जाते हैं, उन सभी advocates या लॉ स्टूडेंट्स ने कोर्ट्स में जाते हुए एक चीज जरूर देखी होगी कि एक टाइम आता है जब सारे वकील, सारे advocates जो हैं एक साथ यूनिटी बना के जो है अपना स्ट्राइक पे होते हैं। दूसरी बात, दूसरा एक प्रोसेस ये होता है कि सारे वकील जितने भी advocates होते हैं वो अपनी यूनिटी बना के एक ऑर्डर जारी कर देते हैं कि भाई आज किसी भी कोर्ट रूम में कोई भी तरीके का केस कोई भी वकील नहीं लड़ेगा, कोई भी कोर्ट के अंदर काम वकीलों के जरिए जो होता है वो नहीं होगा, अब्सटेन करा जाता है, रिस्ट्रेन करा जाता है आज पूरा का पूरा ऐसा काम पूरे के पूरे कोर्ट रूम में। तो जितना भी आप जुडिशियल वर्क होता है वो सारा रुक जाता है उस पर्टिकुलर दिन के अंदर स्ट्राइक की वजह से, या फिर उन्होंने अगर स्ट्राइक ऐसा कर रखी है कि कोई भी आज काम नहीं करेगा तो बहुत ज्यादा दुविधा आती है, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आ जाती है। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए allahabad high court ने बहुत ज्यादा गुस्सा हुए और allahabad high court ने यूपी bar council को डायरेक्ट एक नोटिस पास करा कि भाई आप ऐसा कुछ मेजर्स ले, ऐसा कोई रेजोल्यूशन बनाओ कि भाई ऐसे जो वकील लोग जो हैं ये जो स्ट्राइक पे आ जाते हैं और रिस्ट्रेन कर देते हैं पूरे के पूरे कोर्ट के वर्क को, ऐसा हो ना पाए, ऐसा bar council, UP bar council आप कुछ ऐसा एक बड़ा कदम लीजिए। तो इसी के रिगार्डिंग जो है पूरी के पूरे मैं आपको केस के बारे में बताऊंगा कि allahabad high court ने कौन सी सुनवाई के दौरान ऐसा जजमेंट दिया या अपना आ, ऐसा नोटिस पास करा और ऐसा क्या मुद्दा आ गया था जो लॉयर्स ने जो है स्ट्राइक करी थी। अब क्या लॉयर्स ने जो advocates थे उन्होंने स्ट्राइक कोई अच्छी बात पे करी थी या कोई बेकार बात पे करी थी या बिल्कुल बेवजह इलॉजिकल कोई स्ट्राइक करी थी? पूरी वीडियो आप शुरू से लेकर अंत तक देखना और आप लोग बताइएगा कि आप अगर कोर्ट में जाते हो तो क्या आपने ऐसी कोई चीज देखी है जब advocates जो है अपना स्ट्राइक पे बैठे हुए हैं, या आपने कभी प्रोटेस्ट के अंदर ज्वाइन करा है या नहीं करा? कमेंट बॉक्स के अंदर अपना पॉइंट ऑफ व्यू जरूर बताइएगा। हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है आयुष, आप देख रहे हैं स्मार्ट एंड legal गाइडेंस। जैसे कि आप सभी लोग जानते हो कि Unacademy के ऊपर अभी 30 अप्रैल तक लर्निंग फेस्टिवल चल रहा है, जिसमें नीट यूजी क्लास 8 से लेकर ट्वेल्थ और साथ ही में आपको आई I T G केवल और केवल तीन सौ रुपये के सब्सक्रिप्शन के अंदर आपको 45 दिन का प्लस सब्सक्रिप्शन देखने को मिलेगा। तीन सौ रुपये में आप केवल और केवल 45 डेज तक इतना बेस्ट प्लेटफॉर्म पा सकते हो, 45 डेज का प्लस सब्सक्रिप्शन का। मेरा कोड यूज करोगे तो आपको 10% डिस्काउंट जरूर मिल जाएगा S L G one zero का। साथ ही में अगर मैं Judiciary गोल्ड की बात करूं तो इसके अंदर Judiciary गोल्ड के अंदर आपको बहुत बढ़िया प्लेटफॉर्म है। पहले ये ऑफर केवल 28 अप्रैल तक का था, लेकिन Unacademy ने इसको एक्सटेंड करके 30 अप्रैल तक कर दिया गया है। अगर आप इन्हीं दौरान यानी 30 अप्रैल रात के 12 बजे से पहले पहले Judiciary का कोई भी सब्सक्रिप्शन आप लेना चाहते हो तो आप बहुत अच्छे से ले सकते हो। आपको 20% तो Unacademy की तरफ से डिस्काउंट दिया जा रहा है, प्लस आप मेरा कोड यूज करते हो एस एल जी वन जीरो का तो आपको 10% का एडिशनल डिस्काउंट देखने को मिलेगा सभी Judiciary के Unacademy के ऊपर सब्सक्रिप्शंस के ऊपर। साथ ही में आपको देखने को क्या क्या मिलेगा कि जैसे कि आप लोग अगर क्लासेस लेना चाहते हो तो यहाँ पे करंटली अभी दो सबसे बढ़िया बैचेस हैं जिनका नाम है कॉम्प्रिहेंसिव लिंकिंग बैच, दूसरा है फाउंडेशन बैच फॉर Judiciary. अगर आप इन दोनों में से कोई भी बैच ज्वाइन करना चाहते हो तो कर सकते हो। Judiciary की मेंस की टेस्ट सीरीज भी चलती है, आप वो भी ज्वाइन कर सकते हो।
एंड यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस भी चलती हैं Unacademy के ऊपर, एंड यहाँ पे डेली बेसिस पे टेस्ट सीरीज भी चलती हैं, आप ये भी ज्वाइन कर सकते हो। Unacademy का एक आइकॉनिक बैच भी होता है जिसमें सारे बेनिफिट्स आपको प्लस वाले मिलते हैं, तीन एक्स्ट्रा फायदे आपको देखने को मिलते हैं। आई होप आप लोग ज्वाइन जरूर करोगे। सबसे पहली बात आती है, यूपी bar council ने एक बहुत बड़ा कदम लिया है। यूपी bar council ने अभी जो मैंने आपको रिसेंटली बताया अभी वीडियो के स्टार्टिंग में कि allahabad high court गुस्सा हुए हैं सारे advocates के ऊपर जिन्होंने अपना काम रोक दिया है। इनफैक्ट गुस्सा बोल लीजिए या फिर यूपी bar council को एक नोटिस पास कराए कि यूपी bar council आप एक मेजर ले और एक रेजोल्यूशन बनाओ। तो इस केस के अंदर जो है यूपी bar council ने allahabad high court को बोला, जज साहब हम जो है बिल्कुल एक सुटेबल measures लेकर आएंगे कि बेवजह no frequent no frequent strike advocates के जा रहा ऐसे ना हो, दोबारा ऐसा ना हो, हम एक measures लेके आएंगे पक्का। और साथ ही में जितने भी बॉयकॉट कर देते हैं या कुछ भी, जब advocates बॉयकॉट करते हैं कि आज हम कोर्ट का काम करेंगे ही नहीं, तो हम यूपी bar council वाले जो है हम एक ऐसा रेजोल्यूशन पास करेंगे कि अगर कोई भी एडवोकेट पाया जाता है आ, ऐसे बॉयकॉट करते हुए या रिस्ट्रेन फ्रॉम कोर्ट वर्क से, तो हम उसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। यूपी bar council ने allahabad high court को यह इतनी सी बात बोली है। लेकिन अब मुद्दे की बात आती है कि भाई ये जो allahabad high court के अंदर ये जो सिचुएशन क्रिएट हुई है, allahabad high court के जो दो जज साहब थे उन्होंने जो यूपी bar council को नोटिस भेजा, मुद्दा क्या था, क्यों भेजा, बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा है, आप सभी लोगों को जानना बहुत जरूरी है, मेरी बात पे गौर जरूर करिएगा। यहां पे क्या हो रहा था कि allahabad high court जो है ना वो एक सुओ मोटो केस अपना सुन रहे थे। सुओ मोटो का मतलब आपको पता है ना, अपने आप ही केस ले लेके और सुनवाई करने लग जाएंगे। तो सुओ मोटो केस की एक हियरिंग सुन रहे थे regarding shortage and non availability of presiding officer in revenue courts. Allahabad high court इस मुद्दे की सुनवाई कर रहे थे कि भाई उनके पास एक सिचुएशन आई तो उन्होंने सुओ मोटो ले लिया। जो रेवेन्यू कोर्ट्स होते हैं यूपी के अंदर, वहां पर जो जज होने चाहिए वहां पे है ही नहीं। जितने जज होने, मान लेते दस जज होने चाहिए, दस जज है ही नहीं, दो तीन पांच ऐसे जज बैठे हुए हैं, तो काम कैसे चलेगा? रेवेन्यू कोर्ट्स के अंदर तो काम बहुत ज्यादा ओवरलोड है, जिन बंदों की जरूरत है वहां है ही नहीं, और जो ऑलरेडी पोस्टेड है, मान लेते पांच जज हैं, दस जज होने चाहिए, पांच जज हैं, पांच में से भी जज पांच के पांच नहीं आ रहे, दो जज आ रहे हैं, एक जज आ रहे हैं। तो इसीलिए शॉर्टेज एंड नॉन अवेलेबिलिटी की बात करिए, एक तो शॉर्टेज है, दस जज होने चाहिए, पांच जज हैं, पांच की शॉर्टेज हो गई, और जितने जज हैं तो उसमें नॉन अवेलेबिलिटी है, non availability of the presiding officer. तो इसके रिगार्डिंग मुद्दा चल रहा था और मेरे हिसाब से advocates इसी के रिगार्डिंग जो है स्ट्राइक पर बैठे हुए थे और रिस्ट्रेन कर रहे थे कोर्ट वर्क से कि भाई पहले सीटें भरो, जब भी हम सारे वकील लोग जो है अपना कोर्ट का काम करेंगे। मेरे मुताबिक ये स्ट्राइक अच्छी भी है, ठीक है, अपनी कोई मांग कर रहे हैं, बट allahabad high court ने यूपी bar council को बोला कि ऐसी स्ट्राइक ना करें वगैरह वगैरह। तो सुओ मोटो के दौरान अब इसके अंदर एक काम तो allahabad high court ने यूपी bar council को नोटिस भेजा, एक काम और एक और करा, allahabad high court ने जो है यूपी जो सरकार है, जो स्टेट सरकार है, यूपी जो जिसे हम बोलते हैं उत्तर प्रदेश सरकार, उनको एक नोटिस भेजा कि यूपी गवर्नमेंट आप हमारे को एक एफिडेविट जमा करो। एफिडेविट में क्या क्या बातों के लिए आप हमारे को जमा करोगे? पहली बात कि भाई आपने कितने एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट अपॉइंट करे हैं, पहली बात, और जो एक्चुअल में काम कर रहे हैं डिस्ट्रिक्ट के अंदर वो हमारे को एफिडेविट में फिगर बताओ। दूसरी बात, कितनी पोस्ट आपने सैंक्शन करी है? मान लेते दस सैंक्शन करी हुई है लेकिन पांच लोग काम कर रहे हैं, तो पांच लोगों की डेफिशिएंसी है ना, इससे पता लग जाएगा। तो पहले एफिडेविट में यूपी सरकार आप हमें यह बताइए। दूसरी बात, कितने सब डिविजनल ऑफिसर्स हैं तहसील के अंदर अभी जो काम कर रहे हैं, उसके बारे में हमारे को एफिडेविट में बताओ। और क्या क्या तुमने स्टेप्स ले लोगे आगे आने वाले टाइम में, क्या क्या स्टेप्स तुम लोगे जितनी भी वैकेंसीज खाली पड़ी हुई हैं उन वैकेंसीज को फिलअप करने के लिए क्या क्या आप मेजर्स लोगे उसके बारे में हमारे को बताओ। और क्या लोकल गवर्नमेंट और अथॉरिटीज जितनी भी है, लोकल गवर्नमेंट और जितनी भी अथॉरिटीज हैं, वो ऐसा क्या कदम लेंगी कि जो ये जुडिशियल ऑफिसर्स जो अपॉइंटेड हैं, जो ऑलरेडी काम कर रहे हैं, वर्किंग कर रहे हैं, वो हर दिन कोर्ट अटेंड करते हैं या नहीं करते? क्या लोकल गवर्नमेंट और जो अथॉरिटीज जो आपने बना रखी है वो कौन सा स्टेप ले रही हैं, क्या वो स्टेप्स लेती भी हैं, और अगर स्टेप्स लेती भी हैं तो क्या स्टेप्स लेती है, ये एफिडेविट में हमें बताइए, ताकि हमारे को ये जो शॉर्टेज और non availability of the presiding officer in the revenue court है ना, इसकी हमारे को कमी खत्म करनी है। तो जल्दी से जल्दी आप लोग यूपी सरकार हमें एफिडेविट दीजिए। अब आप लोग बताइएगा कि अगर आप रेवेन्यू कोर्ट्स के अंदर या कोई भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर प्रैक्टिस करते हो तो क्या आपको फील होता है कि यहां पे जजेस की कमी है और जुडिशियल स्टाफ की कमी है? हाँ या ना? एक बार आप कमेंट बॉक्स के अंदर अपना पॉइंट ऑफ व्यू जरूर बताइएगा। आपका डिस्कशन, आपका कमेंट बॉक्स का एक कमेंट बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि ये बहुत बड़ा मुद्दा है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। कोई पॉइंट ऑफ व्यू हो, कमेंट बॉक्स ओपन है, आप कमेंट करके अपना सारा पॉइंट ऑफ व्यू बता सकते हो और वीडियो को शेयर करके मुझे सपोर्ट जरूर करिएगा क्योंकि एक इंपॉर्टेंट मुद्दा है हम सभी लोगों के लिए। हम मिलते हैं ऐसी डेली अपडेट के साथ में नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम डेली डेली जो नई अपडेट आएगी उसके बारे में बात करेंगे। थैंक यू, धन्यवाद।